Daily current news में अभी की खबर है, क्या है Bubonic Plague? हाल ही में अमेरिका में Bubonic Plague का एक दुर्लभ मानव मामला सामने आया है। चलिए अब जानते हैं Bubonic Plague के बारे में। यह एक संक्रामक रोग है। यह रोग Yersinia pestis bacteria के कारण होता है। बता दें कि यह अक्सर पिस्सू या bacteria से संक्रमित कृंतकों के माध्यम से फैलता है। यह संक्रमित जानवरों या बीमार मनुष्यों के संपर्क में आने के बाद सांस लेने से फैलता है। US Center for Disease Control and Prevention यानी CDC के अनुसार यह प्लेग से बीमार या मर चुके जानवर को संभालते समय संक्रमित ऊतकों या तरल पदार्थों के सीधे संपर्क से भी फैलता है। इस संक्रमण का सबसे गंभीर रूप न्यूमोनिक प्लेग है। इसके लक्षणों में बुखार, सिरदर्द, कमजोरी, लिम्फ नोड्स में सूजन शामिल है। इस रोग की इंक्यूबेशन अवधि आमतौर पर जोखिम के बाद 2 से 8 दिनों तक होती है। यदि समय से इस रोग का इलाज नहीं हो पाता है तो इसमें मृत्यु अनुपात 30 से 60% है। गौरतलब है कि Bubonic Plague के अधिकांश मामले अफ्रीका, एशिया, दक्षिण अमेरिका और पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका के कई हिस्सों में देखे गए हैं। वहीं मध्य युग में Black Death नामक महामारी के दौरान Bubonic Plague से यूरोप की कम से कम 1/3 आबादी की मौत हो गई थी। चलिए अब देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Bubonic Plague के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. यह रोग Yersinia pestis bacteria के कारण होता है। 2. इस संक्रमण का सबसे गंभीर रूप न्यूमोनिक प्लेग है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल 1, बी केवल 2, सी 1 और 2 दोनों, डी न तो 1 और न ही 2। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। शुक्रिया।